भाजपा सरकार के प्रस्तावित ब्रॉडकास्ट बिल पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने करारा प्रहार किया है और एक तरह से कहा जा सकता है कि इस ब्रॉडकास्ट बिल पर यह अब तक का सबसे बड़ा बयान है। प्रियंका गांधी वाड्रा बाकायदा महात्मा गांधी और देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू का इस्तेमाल करती हैं अपनी बात रखने के लिए। क्या कहती हैं प्रियंका गांधी वाड्रा? सबसे पहले महात्मा गांधी के एक बयान का जिक्र जो उन्होंने 1922 में यंग इंडिया में लिखा था। महात्मा गांधी ने लिखा था, हमें सबसे पहले स्वतंत्र अभिव्यक्ति और संगठन के अधिकार को हासिल करना चाहिए और इन अधिकारों की रक्षा जान देकर भी करनी चाहिए। और उसके बाद प्रियंका जिक्र करती हैं 1940 को पंडित नेहरू के बयान का। पंडित नेहरू ने मार्च 1940 में क्या कहा था? प्रेस की आजादी का मतलब यह नहीं होता कि जो चीजें हम छपी हुई देखना चाहें सिर्फ उसी की अनुमति दें। इस तरह की आजादी से तो कोई अत्याचारी भी सहमत हो जाएगा। नागरिक स्वतंत्रताओं और प्रेस की आजादी का मतलब है कि हम जो चीज न चाहें उनकी भी अनुमति दें और अपनी आलोचना बर्दाश्त करें। अपनी आलोचना बर्दाश्त करें। प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपने बयान में क्या कहा है आपके स्क्रीन पर। ये दो उदाहरण ये बताते हैं कि हमारे नागरिकों को मिली अभिव्यक्ति और प्रेस की स्वतंत्रता यूं ही नहीं मिली है। इसके लिए वर्षों तक लाखों लोगों ने लड़ाई लड़ी है। नागरिक स्वतंत्रता और प्रेस की आजादी हमारे शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों की महान विरासत है। आजाद भारत के इतिहास में कभी कोई सरकार नागरिकों को मिली स्वतंत्रता को कुचलने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। आज एक तरफ सत्ता के जोर से पूरी मीडिया को सरकारी भोंपू बना दिया गया है, दूसरी तरफ भाजपा सरकार ब्रॉडकास्ट बिल लाकर digital media, social media, OTT platform और यहां तक कि निजी हैसियत में लिखने बोलने वालों की जुबान पर ताला लगाने की तैयारी कर रही है। यह पूरी तरह से अस्वीकार्य है। देश ऐसी हरकतों को बर्दाश्त नहीं करेगा। प्रियंका के तल्ख तेवर। मगर बड़ा सवाल यह, आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा की ये क्या सोच है? क्या ये एक डिजिटल बुलडोजर है? भारतीय जनता पार्टी को बुलडोजर शब्द से बेतहाशा मोहब्बत है। बुलडोजर जो कि कानून के खिलाफ है, मगर हर चीज को ये लोग बुलडोज करना चाहते हैं। और अब लेकर आ रहे हैं एक ब्रॉडकास्ट बिल जिसके जरिए सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों को बुलडोज किया जाएगा, उनके सवालों को बुलडोज किया जाएगा। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि हम 32 सीट दूर इसलिए हैं बहुमत से क्योंकि चंद पत्रकारों ने सत्ता से सवाल किए थे।
देश की जनता को असलियत बताई थी और अब वो एक ब्रॉडकास्ट बिल लाना चाहती है जिसके जरिए सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों को बुलडोज किया जाएगा। यह बिल बहुत खतरनाक है दोस्तों, और अपने आप में किसी डिजिटल बुलडोजर से कम नहीं है। मैं आपको समझाऊंगा। सबसे बड़ी बात, राजनीतिक दल यानी गैर भाजपा दल जो हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं, चाहे टीएमसी हो, आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस। मगर भारतीय जनता पार्टी मोदी 3.0 के तहत यह ब्रॉडकास्ट बिल लाना चाहती है। आज मैं आपको बतलाऊंगा दोस्तों कि आम इंसान के लिए कितना खतरनाक है। हर वो व्यक्ति जो आज की तारीख में सोशल मीडिया, चाहे फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब पर अपनी राय रखना चाहता है, सबके लिए कितनी मुश्किल पेश आने वाली है। मुश्किल सिर्फ अभिसार शर्मा, dhruv rathee, ravish kumar, अजीत अंजुम, पुण्य प्रसून वाजपेयी के लिए नहीं, मुश्किल हर उस इंसान के लिए है जो सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर सामान्य तौर पर अपनी बात रखना चाहता है। इसीलिए मैं इस ब्रॉडकास्ट बिल को डिजिटल बुलडोजर बता रहा हूं। कुछ देर बाद मैं सवाल रखूंगा अपार गुप्ता के सामने। अपार गुप्ता कौन है दोस्तों? वो शख्स जिन्होंने इंटरनेट पर आजादी के लिए मानो एक मुहिम छेड़ रखी है। उनके लेखों ने अक्सर एक बहुत बड़ा असर किया है। उनसे मैं बात करूंगा, उनसे मैं अहम सवाल करूंगा। वो सवाल क्या है कुछ देर बाद, मगर सबसे पहले मैं आपको बतलाने वाला हूं ये जो ब्रॉडकास्ट बिल भाजपा चोर दरवाजे से चुपके चुपके लाना चाहती है वो कितना खतरनाक है। सबसे बड़ी बात, हर बिल में कुछ स्टेक होल्डर्स होते हैं। अगर आप बिल ला रहे हैं तो उसका असर किन लोगों पर पड़ेगा। आज की तारीख में ब्रॉडकास्ट बिल के सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स कौन हैं? डिजिटल मीडिया पर अपनी बात रखने वाले पत्रकार, यानी कि अभिसार शर्मा, रवीश, dhruv rathee, अजीत अंजुम, पुण्य प्रसून वाजपेयी। मगर क्या आप जानते हैं, इस सरकार ने हमसे बिल्कुल मंत्रणा नहीं की। सबसे शॉकिंग बात, उसने बहुत ही गुप्त तरीके से बिल का ड्राफ्ट सर्कुलेट किया है चंद लोगों में, और उन चंद लोगों को कहा है कि यह बिल का जो ड्राफ्ट है लीक नहीं होना चाहिए, जनता तक नहीं पहुंचना चाहिए। कितनी शॉकिंग बात है ना। जिन लोगों के लिए आप ये बिल ला रहे हैं, आप उनसे भी मंत्रणा नहीं करना चाहते हैं। चोर दरवाजे से आप एक बिल लाना चाहते हैं, चोरी चोरी चुपके चुपके आप एक बिल लाना चाहते हैं, मगर जिनके लिए ला रहे हैं उनसे बातचीत ही नहीं कर रहे हैं, चंद लोगों को भेज रहे हैं। और मैं आपको बतलाना चाहता हूं इस पर हिंदुस्तान टाइम्स की खबर क्या कहती है, अंग्रेजी में है और मैं फिर इसका हिंदी में अनुवाद करूंगा। खबर क्या कहती है?
For the second draft, stakeholders were instructed to collect their individual copies of the second draft and give an undertaking that they would not share the draft further. Each copy given to stakeholders is unique as it bears a watermark across each page that identifies the stakeholder through a number so that the Ministry of Information and Broadcasting can trace leaks. यहां तक कि जिन लोगों को यह बिल दिया गया उनको भी कहा गया है कि भाई आप ये जो ड्राफ्ट है किसी और को नहीं देंगे, क्योंकि हर बिल पर हमने एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर डाला हुआ है। जैसे आप इसे लीक करेंगे हमें पता चल जाएगा कि ये बिल लीक कौन कर रहा है। मगर मैं भारतीय जनता पार्टी से एक सवाल पूछना चाहता हूं, सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूं, सूचना और प्रसारण मंत्रालय से एक सवाल पूछना चाहता हूं। अगर आपके दिल में चोर नहीं है तो यह काम चोरी चोरी चुपके चुपके क्यों हो रहा है? आखिर क्यों इस बिल को चोरी चोरी चुपके चुपके कुछ लोगों तक पहुंचाया जाता है और फिर उनको भी धमकाया जाता है कि अगर तुमने लीक कर दिया तो तुम्हारी खैर नहीं। सहनियत देखिए दोस्तों, सोच देखिए, हर चीज में यह सरकार सिर्फ और सिर्फ कंट्रोल लगाना चाहती है। क्या आप जानते हैं इस बिल के अंदर क्या प्रावधान है? इस बिल के वजूद में आने के बाद मुझे, यानी कि हर पत्रकार, हर व्यक्ति जो आज की तारीख में इंटरनेट पर है, सोशल मीडिया पर है, उसे एक समिति बनानी पड़ेगी। उस समिति में women's rights activist, schedule caste, schedule tribe activist, minority rights activist, ये तमाम लोग होंगे। और ये जो तमाम लोग होंगे, ये समिति मेरी हर रिपोर्ट को देखेंगे और तभी वो रिपोर्ट यूट्यूब या फेसबुक पर जाएगी। सोच देखिए दोस्तों, किस कदर कंट्रोल करना चाहते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। मैं दिन में दो से तीन शोज अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म पर डालता हूं। आपको क्या लगता है मैं एक समिति बनाऊंगा, उनको अलग से पैसे दूंगा, वो समिति अपने सुविधानुसार अपने समय के मुताबिक उसे देखेगी और तब जाकर मैं उसे ऑन एयर करूंगा। यानी कि मुझे इतनी पेचीदगियों में फंसा दिया जाए कि एक हफ्ते में बमुश्किल मेरे दो से तीन शोज आए, उससे ज्यादा नहीं। इस वक्त मैं दिन में तीन कार्यक्रम करता हूं, कम से कम तीन कार्यक्रम। अगर यह समिति बनाने के लिए मैं बाध्य हो जाऊंगा, मुझ पर जबरदस्ती होगी, तो आप बताइए दोस्तों, क्या मैं दिन में ये तीन शोज कर सकता हूं? और उसके अलावा एक खतरा जो लगातार बना रहेगा कि मुझ पर पेनल्टी लगाई जा सकती है, मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है, मुझ पर फाइन लगाया जा सकता है। यही नहीं, जिस कैमरे के जरिए इस वक्त मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, सरकारी कोई भी अधिकारी आकर उसे जब्त करके ले जा सकता है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, जब न्यूज क्लिक पर रेड पड़ी थी तब मेरे घर दिल्ली पुलिस आई थी। ये लोग मेरे दो फोन्स और मेरा लैपटॉप ले गए थे। आज तक वापस नहीं किया दोस्तों। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि प्रबीर पुरकायस्थ, जो कि न्यूज क्लिक के मालिक हैं, जिन्हें आतंकवाद की धाराओं में जेल में बंद कर दिया गया था, उन्हें भी बेल मिल गई है। मगर आज तक दिल्ली पुलिस जो हमारे फोन जब्त कर गई थी, जो हमारे लैपटॉप जब्त कर गई थी, आज तक उन्होंने वापस नहीं किया है। इसका अर्थ क्या हुआ? कोई भी सरकारी अधिकारी आएगा और मेरे कैमरे, मेरे फोन्स, मेरे लैपटॉप उठाकर ले जाएगा अगर उन्हें मेरा कोई कार्यक्रम पसंद नहीं आया। और यह मत सोचिए यह गाज सिर्फ मुझ पर गिरने वाली है, यह गाज हर उस इंसान पर गिर सकती है जो सोशल मीडिया पर, यूट्यूब, फेसबुक पर अपनी बात रखना चाहता है। हाथ कंगन को आरसी क्या आपके सामने कौन है डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर? देखिए इसकी परिभाषा क्या है। डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर और publisher of news and current affairs content means any person who broadcasts news and current affairs programs through an online paper, news portal, website, social media intermediary or other similar medium as a part of systematic business, professional or commercial activity, but excluding replica e-papers. आप में से कई लोग होंगे दोस्तों जिनके अपने यूट्यूब चैनल होंगे, हम्म? और आप में से कई लोग अपनी बात उन यूट्यूब चैनल्स के जरिए या फेसबुक पेजेस के जरिए रखते हैं। आप में से कई लोग पत्रकार भी नहीं हैं, मगर आपकी कोशिश रहती है कि उन यूट्यूब चैनल्स के जरिए आप अपनी बात रखें। आप जो पत्रकार नहीं हैं, आप भी अब डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर्स माने जाएंगे। यानी कि वो जो तमाम पाबंदियां अभिसार शर्मा पर हैं, इस देश के हर उस आम इंसान पर होंगी जो यूट्यूब पर, ट्विटर यानी एक्स पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर अपनी बात रखना चाहता है। सरकार इतने अंकुश लाना चाहती है आम इंसान पर और सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों पर। मगर हां, इनके पालतू पत्रकारों पर कोई अंकुश नहीं है। ये लोग दंगा भड़का सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, फर्जी खबर चला सकते हैं। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि न्यूज चैनल्स के कई पत्रकारों पर एनबीडीएसए ने फाइन लगाया है, उनके कार्यक्रम हटाए भी हैं, क्योंकि ये लोग लगातार झूठे कार्यक्रम चलाते हैं दोस्तों। हाथ कंगन को आरसी क्या दोस्तों, कायदे से इन कार्यक्रमों के लिए इन चैनल्स को बंद कर दिया जाना चाहिए था, मगर देखिए इन्होंने अलग-अलग समय पर किस तरह के कार्यक्रम चलाए। और ये कार्यक्रम इसलिए चल पाए क्योंकि इससे भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को मदद मिलती है। और मैं आपको बताता हूं किस तरह के कार्यक्रम। ये देखिए, यह आदमी जो पाठशाला चलाता है, फेक न्यूज चला रहा है। बुलडोजर से जाकिर कैसे बचा, हिंदू अम्मा कैसे लटकी, झूठी खबर। मुद्दा था अलवर का बुलडोजर। यहां पर यह व्यक्ति यह कह रहा है कि अलवर में जो बुलडोजर चला वो बुलडोजर से हिंदू का घर तबाह हो गया, मगर मुसलमान के घर को कुछ नहीं हुआ। सरासर झूठ। फिर ये देखिए, बताना होगा नाम भड़के भाईजान। भड़काऊ कार्यक्रमों के तेवर देखिए दोस्तों जो जी न्यूज में प्रसारित हो रहे हैं। फिर देखिए मुकेश अंबानी का न्यूज चैनल, और ये जो पत्रकार है जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस पर दंगा भड़काने को लेकर केस भी दर्ज है। इसने अलवर बुलडोजर पर झूठ कहा था। इसका एक और कार्यक्रम आपके स्क्रीन पर, हिंदू आबादी घटेगी अराजकता बढ़ेगी। और फिर माननीय तिहाड़ रिटर्न पत्रकार, क्या अब मुस्लिम इलाकों में हिंदू त्योहारों पर रोक होगी? तमाम कार्यक्रमों के भड़काऊ तेवर देखिए दोस्तों, इन पर कोई लगाम नहीं लगती है। इनके घर पर कोई सरकारी अधिकारी नहीं पहुंचेगा, इनके इक्विपमेंट को कोई जब्त नहीं करेगा, इनके न्यूज चैनल्स पर पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। सारी कोशिश अभिसार, ध्रुव, रवीश, अजीत, पुण्य प्रसून वाजपेयी पर। और एक और शो देखिए, इस व्यक्ति ने करीब पंद्रह किस्म के जिहाद पर शो किया था। आप जानते हैं इत्तेफाकन ये वो पत्रकार है जिसने आज से कई सालों पहले उमा खुराना नाम की एक टीचर को वैश्याओं की सरगना बता दिया था। झूठी खबर, फेक न्यूज। एक महीने तक इसका न्यूज चैनल बंद रहा था और आज की तारीख में यह आज तक में रात को प्राइम टाइम करता है। और जो बार बार मैं तिहाड़ शब्द का इस्तेमाल करता हूं, आप जानते हैं एक वीडियो आया था जिसमें यह व्यक्ति कथित तौर पर वसूली कर रहा था। इस तरह के नगीने, इस तरह के नमूने आज की तारीख में गोदी मीडिया में प्राइम टाइम पत्रकार हैं। क्या सरकार इन पर अंकुश लगाती है? क्या सरकार इन पर कोई कार्रवाई करती है? आपकी दबिश सिर्फ सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों पर क्यों, जो जनता की आवाज उठाते हैं, जनता के मुद्दे उठाते हैं? सबसे बड़ी बात, जो सत्ता में है सवाल उससे होगा, जो ताकतवर है सवाल उससे होगा। मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि ब्रॉडकास्ट बिल के जरिए बीजेपी सरकार के पास किस कदर ताकत आने वाली है। सबसे पहले ये जो ड्राफ्ट सर्कुलेट हुआ है दोस्तों, इसमें कहा गया है कि एक ऑफिसर आके मेरे घर में घुस सकता है और इंस्पेक्शन कर सकता है। क्या लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर? An inspecting officer shall have the right to inspect broadcasting networks and services. No prior permission or intimation shall be required to exercise the rights of the inspecting officer to carry out inspection. यानी मेरे घर में कोई भी व्यक्ति घुस सकता है, इंस्पेक्शन कर सकता है, उसे पहले से किसी भी इजाजत की जरूरत नहीं होगी, ना अदालत की ना किसी और की। और सबसे बड़ी बात, जैसा कि यहां लिखा हुआ है, he may seize the equipment of such broadcasting network और ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज। इसका मतलब क्या हुआ? ये लोग मेरे कैमरा, मेरे फोन, मेरे लैपटॉप को सीज भी कर सकते हैं, उसे जब्त भी कर सकते हैं। और जैसा कि दोस्तों ये फरमान बता रहा है, हम पर पेनल्टी भी लगाई जा सकती है, हमें जेल में भी डाला जा सकता है। देखिए इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। Subject to section 33, the central government may, in accordance with the provisions of section 28, issue an order requiring the broadcaster or the broadcasting network operator to comply with one or more of the following measures to delete or modify the program, requiring to comply to an advisory or censure or warning issued. बाकायदा दोस्तों आप देख सकते हैं A B C D E F फरमान जारी किया गया है कि सरकार अपनी तरफ से फरमान जारी करेगा और आपको मानना पड़ेगा। देखिए, इसीलिए मैं कह रहा हूं ये डिजिटल बुलडोजर है और उसके अलावा कुछ नहीं। सरकार बहुमत से दूर रह गई है, उसे लगता है कि गोदी मीडिया उसकी गुलाम है, गोदी मीडिया भड़काऊ कार्यक्रम करते रहता है। उसे इस बात का दुख है कि आखिर अभिसार शर्मा हिंदू मुस्लिम क्यों नहीं करता, हिंदू और मुसलमानों में बंटवारा पैदा करने वाली खबरें क्यों नहीं करता है। अगर अभिसार शर्मा भी ये सब करने लगे तो इन्हें कोई आपत्ति नहीं होने वाली है, इन्हें ऐसे अराजक तत्वों से कोई आपत्ति नहीं होने वाली है। यह हकीकत है और उसके अलावा कुछ नहीं। दोस्तों मैं आपको बतला दूं, इस मुद्दे पर राजनीतिक दल भी सक्रिय हो गए हैं। टीएमसी नेता डेरेक ओब्रायन का बयान जिसमें वो कह रहे हैं हम किसी भी कीमत पर इस ब्रॉडकास्ट बिल को सदन में पारित नहीं होने देंगे। पवन खेरा यहां पर कह रहे हैं कि यह इंटरनेट की आजादी, अभिव्यक्ति पर हमला है। डिजिटल पत्रकार जो सत्ता से सवाल करते हैं, ये उन पर हमला है, ऐसा पवन खेरा बता रहे हैं। अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया कि इंटरनेट में आजादी के मुद्दे पर काम कर रहे अपार गुप्ता से मैं आपको बातचीत सुनवाऊंगा। मैंने उनके सामने मुद्दे रखे हैं दोस्तों। पहला मुद्दा, और मैं चाहूंगा कि आप उनका जवाब सुनें। पहला मुद्दा यह कि आखिर इस गुप्त तरीके से ये ड्राफ्ट बिल क्यों सर्कुलेट किया जा रहा है, ये जो मसौदा है इतने गुप्त अंदाज में क्यों सर्कुलेट किया जा रहा है, इतनी सीक्रेसी क्यों? सुनिए अपार क्या कह रहे हैं।
ये जो ब्रॉडकास्टिंग बिल के बारे में हम बात कर रहे हैं, सबसे पहली बात तो हमें ये जानना होगा कि ये बिल सरकार ने सार्वजनिक किया है या नहीं, या पब्लिक किया है या नहीं। और इसके अंदर ये एक पुराना ड्राफ्ट नवंबर 14 को सरकार ने मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग ने पब्लिक कंसल्टेशन के लिए डाला था, उन्होंने सार्वजनिक किया था अपनी वेबसाइट पे।
पर कुछ महीने बीतने के बाद इसमें काफी बदलाव आए हैं और अभी एक रीसेंट रिपोर्ट जुलाई में आई है हिंदुस्तान टाइम्स की कि एक गुप्त तरीके से ये कुछ सिलेक्ट स्टेक होल्डर्स को दिया गया है और इनमें ऐसे प्रावधान हैं जिनसे रेगुलेशन होएगी सोशल मीडिया की, इन्फ्लुएंसर्स की, डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर्स की और कंटेंट क्रिएटर्स की, पर उनको किसी तरह इस प्रक्रिया में नहीं डाला गया है कि उनके भी सुझाव वो सुन पाए, सरकार सुन पाए और जो जो इसमें प्रावधान है वो उनकी भी हमें किसी तरीके से कोई नॉलेज हो जिससे हम सरकार को फीडबैक भेज पाए। एक और चीज मैं इससे जोड़ना चाहूंगा कि डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर्स पे जो जो ये कानून लगने वाला है, डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर्स में से एडिटर्स गिल्ड या डिजी पब जो ये आ, काफी बॉडीज हैं जो जर्नलिस्ट को रिप्रेजेंट करती हैं, पत्रकारों को रिप्रेजेंट करती हैं और पब्लिशिंग हाउसेस को रिप्रेजेंट करती हैं, उन्होंने स्पेसिफिक रिप्रेजेंटेशनें भेजी है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग को कि हमें भी एक अवसर दीजिए कि हम आए आपसे इन चीजों के बारे में बात करें, ब्रॉडकास्टिंग बिल की एक कॉपी हमें भी दीजिए, पर उनको इस कार्य प्रणाली से बिल्कुल अलग रखा गया है और उनको इस बिल की कॉपी नहीं दी गई है।
हर ब्रॉडकास्टर को एक पैनल रखना पड़ेगा, जिसका जिक्र मैं पहले कर चुका हूं। इसे अपार गुप्ता कैसे देखते हैं?
ब्रॉडकास्टिंग बिल के द्वारा सारे डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर जो हैं और कंटेंट क्रिएटर जो हैं उन्हें सरकार के साथ जाके एक रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। और अभी जो ड्राफ्ट लीक हुआ है उसके अंदर ये सही तरीके से स्पष्ट नहीं किया गया है कि ये रजिस्ट्रेशन में उन्हें क्या-क्या बताना पड़ेगा, सरकार को कितनी बारी रजिस्टर करना पड़ेगा। पर उससे दो चीजें साफ हो जाती हैं। सबसे पहला है कि सरकार किसी भी तरीके का जो आप ऑनलाइन कंटेंट देखते हैं उस पर प्रोग्राम और एक एडवर्टाइजिंग कोड लगाने वाली है और ये एक बहुत बड़ी पाबंदी होगी क्योंकि प्रोग्राम कोड में एक स्पष्ट तरीके से ये नहीं बताया गया है कि क्या कानूनी और क्या गैर कानूनी है। तो मतलब सरकार अपने मन से बता पाएगी कि क्या इंटरनेट पे चलना चाहिए और नहीं चलना चाहिए। और अगर किसी डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर या कंटेंट क्रिएटर ऐसा कुछ टिप्पणी डालता है या उसका कुछ क्रिटिसिज्म डालता है सरकार का, तो सरकार उस पर सेंसरशिप कर सकती है। मतलब वो न्यूज स्टोरी, वो वीडियो क्लिप यूट्यूब से निकाल सकती है, ब्लॉक करवा सकती है। दूसरी चीज इसमें यह भी हमें जाननी पड़ेगी कि ये कैसे किया जाएगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन तो है ही, पर सरकार इसके अंदर एक ब्रॉडकास्टिंग एडवाइजरी काउंसिल भी बना रही है जिसके अंदर वो अपने गिने चुने लोगों को इस ब्रॉडकास्टिंग एडवाइजरी काउंसिल में डालेगी और ये ब्रॉडकास्टिंग एडवाइजरी काउंसिल सरकार को सलाह देगी कि सरकार कैसे ऑर्डर्स इशू करे। मतलब फिर भी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के जो मंत्री होंगे, इस ब्रॉडकास्टिंग एडवाइजरी काउंसिल में पहले अपने लोग डालेंगे, वो बताएंगे कि आपको क्या-क्या करना चाहिए, और फिर भी मंत्री अपने मन से कोई ना कोई चैनल, कोई ना कोई वीडियो बंद करवा सकता है। तो इससे हमारे सोचने, जानने, लिखने और इंटरनेट इस्तेमाल करने पे एक बहुत बड़ा हमला है और एक बहुत बड़ा हनन है।
क्या अपार गुप्ता को लगता है कि ये मोदी 240 की असुरक्षा है, उनकी इनसिक्योरिटी है, यानी भाजपा को महज 240 सीटें मिली, अब की बार 400 पार कह रहे थे, बहुमत से 32 सीटें दूर, पिछली बार के मुकाबले 60 सीटें कम, क्या ये उनकी असुरक्षा है? सुनिए अपार क्या कह रहे हैं।
अब सवाल उठता है कि ब्रॉडकास्टिंग बिल अभी क्यों लाया जा रहा है। अभी अभी चुनाव खत्म हुए, नतीजे आए हैं और सरकार एक कोalition गवर्नमेंट 240 सीटों के साथ आई है और दो तीन पार्टियां जोड़ के वो बहुमत में अपना सरकार बना पाए हैं। तो इसमें हमें यह समझना पड़ेगा कि पिछले छह से आठ महीने में जो ज्यादातर नागरिक हैं, जो भारतीय हैं, वो अपना न्यूज कंटेंट, मतलब डे टू डे वो अखबार कम पढ़ने लगे हैं और टेलीविजन न्यूज भी कम देखने लगे हैं। वो यूट्यूब और व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम से ज्यादातर जानते हैं कि सरकार हमारे लिए क्या कर रही है, पर सरकार से प्रश्न भी पूछने लगे हैं, आलोचना भी उनकी होने लग गई है। और इसके वजह से सरकार को लग रहा है जैसे उसका एक कब्जा बना हुआ था टेलीविजन न्यूज के ऊपर, जिसमें उसके कोई भी मंत्री को या उसके किसी भी कार्य को एक ठोस तरीके से प्रश्न नहीं पूछा जाता था। वो अब सोशल मीडिया से जो पूछा जा रहा है उस पर वो एक पाबंदी लगाना चाह रही है। और ये बिल के काफी, ब्रॉडकास्टिंग बिल के काफी अगर आप प्रोविजंस पढ़ें, इससे काफी साफ हो जाता है कि सरकार इसके लिए डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर्स को तो इसकी रेगुलेशन में लाई रही है, इंडिपेंडेंट कंटेंट क्रिएटर्स को भी, मतलब जैसे अभिसार, रवीश जी, आ, ये आ, dhruv rathee या छोटे छोटे पंद्रह दिन के पंद्रह बीस हजार भी हो, या जो कोई न्यूज से भी नहीं ताल्लुक रखे, जो आ, मतलब आपको एक साड़ी बेच आ, जैसे कारोबार कर रहे हैं या एसी सही करवाने का कारोबार कर रहे हैं, पर वो भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अगर सरकार के बारे में बोल दे, वो भी इस बिल के दायरे में आ रहे हैं। तो this is why I have called this a licence raj. ये इंटरनेट का एक लाइसेंस राज बना रही है ब्रॉडकास्टिंग बिल के थ्रू।
तो ये थे अपार गुप्ता। दोस्तों, यकीनन चुनौती बहुत कठिन है, मुश्किल है चुनौती, मगर आप भी जानते हैं, लड़ाई करने का जज्बा तभी दिल में आता है जब चुनौती गंभीर होती है। मैं आपको बता दूं, आजाद भारत के इतिहास में कई चुनौतियां आई हैं पत्रकारों पर। यह जो चुनौती ब्रॉडकास्ट बिल के जरिए सामने आ रही है, यह कहीं ज्यादा गंभीर है। सभी राजनीतिक दलों को गंभीर होना पड़ेगा। आप जो हमारे दर्शक हैं उन्हें भी गंभीर होना पड़ेगा। अपनी आवाज बुलंद करनी पड़ेगी। सरकार पर दबाव डालना पड़ेगा कि किसी भी कीमत पर यह बिल नहीं आना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, आप लोग भी अपनी आवाज बुलंद करेंगे। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।